मज़ेदार कहानियों को सुनने के लिए हमारे channel को SUBSCRIBE Karen. एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक बूढ़ी महिला रहती थी। वह बहुत ही सरल और ईमानदार स्वभाव की थी। उसके पास साग सब्जियों की एक छोटी सी दुकान थी, जिसे वह अपने एक पेड़ के नीचे लगाती थी। वह अपनी मेहनत करके दिन भर का काम करती और सबकी मदद करती थी। एक दिन उस गांव में आदमी आया। वह भटकते हुए भूखा प्यासा उस बूढ़ी महिला के पास पहुंचा और बोला, माई, मुझे तुमसे मदद चाहिए। मैं बहुत भूखा हूँ, मेरे पास पैसे नहीं हैं। क्या तुम मुझे कुछ खाने को दे सकती हो? बूढ़ी महिला को दया आ गई और उसने सहानुभूति से उसकी तरफ देखा। वह एक सामान्य स्वस्थ आदमी लग रहा था। बूढ़ी महिला ने उससे कहा, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, लेकिन तुम्हें मेरा एक छोटा सा काम करना होगा। क्या तुम मेरी मदद करोगे? व्यक्ति मान गया और कहा, हाँ, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। बूढ़ी महिला ने उसे बताया, मेरे पास एक पेड़ है जिसमें एक खूबसूरत फल आता है। तुम्हें रोज़ इसे चेक करके मुझे बताना होगा कि क्या खूबसूरत फल आया या नहीं। आदमी तुरंत इस काम को करने के लिए मान गया और उसे हर दिन ध्यान से देखने लगा। धीरे धीरे वह अच्छी तरह से पेड़ की देखभाल करने लगा। एक दिन वह पेड़ के पास गया तो उसने देखा कि उस पर बहुत सारे खूबसूरत फल थे। वह खुशी से नाच उठा और जल्दी से बूढ़ी महिला के पास गया। उसने उसे बताया कि खूबसूरत फल आ गया है। यह सुनकर बूढ़ी महिला बहुत खुश हुई। बूढ़ी महिला ने उस व्यक्ति से कहा, तुमने मेरी मदद की है और ध्यान से पेड़ की देखभाल भी। अब तुम्हारी सोच भी बदल चुकी है। तुम्हारी मेहनत का फल तुम्हें मिला है। इससे यह सबक सीखना चाहिए कि हमें मेहनत करनी चाहिए और किसी की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि अगर हम दूसरों की मदद करेंगे और सच्चाई और मेहनत से काम करेंगे तो हमें ज़रूर सफलता मिलेगी। हमेशा ईमानदार रहें और अपने कर्तव्यों का पालन करें, तभी हम अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं।